हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Pythagoras Theoram के बारे में। ये नाम आप लोग के लिए बिल्कुल भी नया नहीं है, काफी टाइम से हम लोग इसका यूज करते हुए आए हैं। आज हम लोग इसके प्रूफ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Pythagoras Theoram क्या होता है? अच्छा, बीपीटी थ्योरम में, बीपीटी थ्योरम जो हमने पढ़ा था, बीपीटी थ्योरम किसी भी ट्रायंगल के ऊपर एप्लीकेबल होता था। Pythagoras Theoram सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल के ऊपर एप्लीकेबल है। Pythagoras Theoram का क्या कहना है कि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में जो hypotenuse का स्क्वायर होता है वो किसके बराबर होता है? Sum of square of other two sides. तो अदर टू साइड्स को जनरली एक को हम लोग बेस बोलते हैं और एक को परपेंडिकुलर बोलते हैं। तो ए सी स्क्वायर क्या होता है? A C square is equal to A B square plus B C square. तो यही होता है Pythagoras Theoram कि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में hypotenuse का square is equal to sum of square of other two sides, ठीक है। तो हम लोग इसको प्रूव करके देखेंगे कि ऐसा क्यों होता है। तो प्रूव करने से पहले आप लोगों को जो प्रूव में जो बात हम यूज करेंगे, प्रूव में आप लोगों को सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल का कंसेप्ट क्लियर नहीं तो मे बी एक दो लाइन आप लोग को समझ में नहीं आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Pythagoras Theoram का ये स्टेटमेंट है, in right triangle the square of the hypotenuse is equal to the sum of the square of the other two sides, ठीक है। तो <clears throat> जो गिवन इंफॉर्मेशन दिया हुआ है उसको हम लोग लिख लेते हैं। गिवन में हमारे पास इतना ही इंफॉर्मेशन है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है एबीसी, बस उसमें एंगल बी 90 डिग्री है। A triangle ABC in which angle ABC is equal to 90 degree, हमें प्रूव करके दिखाना है A B square plus B C square is equal to A C square. इस चीज को प्रूव करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हम लोग एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे। जो 90 डिग्री वाला एंगल जो भी है, नंबरिंग कुछ भी आप लिखो, A B C P Q R कुछ भी लिखो, जो भी 90 डिग्री वाला एंगल होगा वहां से हम लोग अपोजिट साइड के ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ये फिगर इस तरीके से ड्रॉ, कोई स्टूडेंट फिगर ऐसे भी ड्रॉ कर सकता है। 90 डिग्री को हमने यहाँ पे ऊपर वाले एंगल पे बना लिया, ठीक है। जनरली जो right triangle बनाते हैं तो हम लोग इस तरीके से बनाते हैं, कभी भी right triangle बनाते हैं तो 90 डिग्री को हम लोग यहाँ पे बनाते हैं। लेकिन इस वाले केस में प्रूव करने के लिए मैंने ट्रायंगल को इस तरीके से थोड़ा पलट के बना लिया, 90 डिग्री के ऊपर ले लिया। इससे क्या होगा, हमें थोड़ा सा नेमिंग करने में ईजी होता है। जो ट्रायंगल का हम नेम चुनते हैं ना, उससे थोड़ा सा हमें ईजी हो जाता है। आप कैसे भी बनाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये हमने बना लिया। तो अब चलो प्रूफ स्टार्ट करते हैं। हमने कंस्ट्रक्शन क्या किया, एक लाइन हमने बना ली बी डी परपेंडिकुलर ए सी, ठीक है। तो दोनों तरफ ये 90 डिग्री एंगल हो गया। अब देखो हमें प्रूव करके लाना क्या है, A B square plus B C square is equal to A C square, ये हमें प्रूव करके लाना है। तो पूरा ये सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल वाले कंसेप्ट से प्रूफ होगा, तो आपका वो कंसेप्ट एकदम अच्छे से क्लियर होना चाहिए। अब आप देखो यहाँ पे हमें टोटल तीन ट्रायंगल दिख रहा है, एक ये छोटे वाला ट्रायंगल, एक ये छोटा ट्रायंगल और एक ये पूरा बड़ा ट्रायंगल। ए बी स्क्वायर हमें चाहिए, तो इसको प्रूफ करने का हमारा लॉजिक क्या रहेगा, हम लोग इसको कैसे प्रूव करेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ए बी स्क्वायर के वैल्यू को फाइंड कर लेंगे, फिर बी सी स्क्वायर के वैल्यू को फाइंड कर लेंगे और दोनों को ऐड करके सॉल्व करते जाएंगे। सॉल्व करते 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 ए सी स्क्वायर अपने आप आ जाएगा। ठीक है, मतलब एल एच एस से हम स्टार्ट करेंगे तो एल एच एस में A B square plus B C square है, हम कहीं से ए बी स्क्वायर का पता लगाएंगे, बी सी स्क्वायर का पता लगाएंगे और दोनों को ऐड कर देंगे। तो अब देखो ए बी स्क्वायर हमें कैसे मिल सकता है। ए बी स्क्वायर मतलब ए बी दो बार, A B into A B, A B square का मतलब हो गया A B into A B. तो अब ये सोचो थोड़ा सा कि A B into A B कैसे आएगा। तो हमें दो ट्रायंगल ऐसा चुनना होगा, पहले तो हमें दो ट्रायंगल चुनना होगा जिस दोनों ट्रायंगल के अंदर साइड ए बी आ रहा हो और दोनों ट्रायंगल को हमें सिमिलर दिखाना होगा। तो देखो ये वाले अगर हम इस छोटे ट्रायंगल को ले लें और पूरे बड़े वाले ट्रायंगल को ले लें तो इस छोटे ट्रायंगल के अंदर भी साइड ए बी आ रहा है और इस बड़े वाले ट्रायंगल के अंदर भी साइड ए बी आ रहा है। तो अगर हम इस छोटे ट्रायंगल को पूरे बड़े ट्रायंगल के साथ सिमिलर कर दें, सिमिलर करने के बाद उसके साइड को प्रोपोर्शनल करके लिख लें और फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो वहाँ से ए बी स्क्वायर बन जाएगा। ठीक है, तो देखो स्टार्ट करते हैं। इन ट्रायंगल ए डी बी, छोटा वाला ट्रायंगल, इन ट्रायंगल, चाहे पहले चलो छोटा ट्रायंगल लिख लेते हैं, in triangle A D B and triangle A B C. देखो इस छोटे वाले ट्रायंगल में और पूरे बड़े वाले ट्रायंगल में दोनों में ही angle A is equal to angle A common है, दोनों ट्रायंगल में एंगल ए कॉमन है। फिर छोटे वाले ट्रायंगल में एक 90 डिग्री का एंगल बन रहा है और बड़े वाले ट्रायंगल में भी एक 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो छोटे वाले ट्रायंगल में इस एंगल का नाम क्या हो गया, सिर्फ इसको हम एंगल डी नहीं बोल सकते हैं, एंगल डी बोलने में कंफ्यूजन हो जाएगा। इस एंगल का पूरा नाम बताओ तो angle A D B, angle A D B is equal to angle A B C. क्यों भाई दोनों एंगल क्यों इक्वल है, तो दोनों एंगल 90 डिग्री है, तो इसलिए दोनों एंगल इक्वल हो गया। तो अब इस छोटे ट्रायंगल में और बड़े ट्रायंगल में हमने दो एंगल को इक्वल दिखा दिया, therefore triangle A D B is similar to triangle A B C, दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गया। क्यों, बाई ए ए सिमिलरिटी। आप पूरा लिख लेना ए ए सिमिलरिटी। किसी भी ट्रायंगल में अगर आप दो एंगल इक्वल दिखा देते हो तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाता है। तो यहाँ इस छोटे वाले ट्रायंगल में और बड़े वाले ट्रायंगल में हमने ये दोनों एंगल को इक्वल दिखा दिया तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गया। अच्छा, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने सिमिलरिटी पढ़ा हुआ है तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ट्रायंगल का जो नेमिंग हम लिखते हैं ना, जो लेटर ए डी बी और ए बी सी, ये लेटर का ऑर्डरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि आपने इस वाले ट्रायंगल का कुछ भी नाम ले लिया ए डी बी और बड़े वाले का कुछ भी नाम लिख दोगे ए सी बी सी बी, ये गलत हो जाएगा। नहीं, अगर आपने छोटे वाले ट्रायंगल का नाम ए डी बी लिखा है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग बड़े वाले ट्रायंगल का नाम ए बी सी ही होना चाहिए। तो ये जो पूरा Pythagoras Theoram प्रूव होगा इसी कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है। अगर आपका सिमिलरिटी में नेमिंग कैसे किया जाता है ट्रायंगल का वो क्लियर नहीं है तो आपको फिर गड़बड़ है। हो सकता है यहाँ पे बन जाए, जब आप खुद से बनाने बैठो तो दिक्कत हो, आपसे नहीं बने तो आपको वो कंसेप्ट क्लियर करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस कंसेप्ट को क्लियर नहीं कर सकते हैं, वीडियो लेंदी हो जाएगी। उसके लिए आप सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल वाला <coughs> वीडियो देखिएगा, जो एक्सरसाइज है ट्रायंगल चैप्टर का सेकंड एक्सरसाइज है क्लास टेन का, ठीक है। उसका प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट बना हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ रहेगा, ठीक है। तो हमने इस छोटे ट्रायंगल को बड़े ट्रायंगल के साथ सिमिलर कर दिया, दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गया। अब जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गया तो उसके साइड्स प्रोपोर्शनल हो जाएंगे। तो हम लोग लिख सकते हैं साइड को प्रोपोर्शनल करके कैसे लिखा जाता है, इस ट्रायंगल का फर्स्ट टू लेटर बाई इस ट्रायंगल का first two letter, A D by A B is equal to D B last two letter by last two letter B C is equal to first and last letter A B by first and last letter A C. जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गया तो हम लोग उसके साइड को प्रोपोर्शनल करके लिख सकते हैं, ठीक है। तीनों का ज़रूरत नहीं था, हमें चाहिए क्या, ए बी स्क्वायर फाइंड करना हमारा टारगेट है। तो देखो ए बी वर्ड यहाँ पे आ रहा है और ए बी यहाँ पे आ रहा है, यानी इसका कोई यूज़ नहीं है, लेकिन फिर भी हमने लिख लिया क्योंकि जब भी दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उसके तीनों ही साइड्स प्रोपोर्शनल होते हैं। तीनों हमने लिख लिया, जितने का यूज़ है उतने का यूज़ करो, जितने का यूज़ नहीं है उसको हटा दो। तो हमें ये इसको हम हटा देंगे, इसका कोई यूज़ नहीं है हमारे लिए, तो हम लोग फिर इसको फर्दर फिल्टर आउट करके इतना ही लिख लेंगे। जब ये तीनों इक्वल है तो सिर्फ ये दोनों भी इक्वल होगा, तो हम इन दोनों को ही इक्वल करके लिख लेते हैं। Therefore A D by A B is equal to A B by A C. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो देखो क्या आ जाएगा, A C into A D equal to A B into A B, तो ये बन गया ए बी स्क्वायर। तो ए बी स्क्वायर को लेफ्ट साइड लिख लो, A B square equal to A C into A D, और इसको नाम दे दो इक्वेशन वन, ठीक है। तो अब आपको ये समझ में आ गया ए बी स्क्वायर हमने कैसे फाइंड किया। बिल्कुल सेम तरीके से हम बी सी स्क्वायर को भी फाइंड करेंगे। बी सी स्क्वायर कैसे मिलेगा, हमने इस वाले ट्रायंगल को और बड़े वाले ट्रायंगल को ले लिया था। अब क्या करो, इस वाले ट्रायंगल को ले लो और पूरे बड़े वाले ट्रायंगल को ले लो, क्योंकि इस वाले ट्रायंगल के अंदर भी बी सी आ रहा है और बड़े वाले ट्रायंगल के अंदर भी बी सी आ रहा है, ठीक है। तो उसके बाद हम लिखते हैं इन ट्रायंगल, देखो नेमिंग पे ध्यान देना, C D B and triangle C B A. देखो जो ट्रायंगल का हम नेमिंग कर रहे हैं ना, नेमिंग पे ध्यान दो क्या कर रहे हैं। पहले तो हमने डिसाइड कर लिया कि कौन सा दो ट्रायंगल हमें लेना है, और हम इस छोटे वाले ट्रायंगल को और बड़े वाले ट्रायंगल को क्यों ले रहे हैं, क्योंकि दोनों में हमें साइड बीसी मिल गया इसलिए हम ले रहे हैं, ठीक है। तो हमने वो ट्रायंगल का तो डिसाइड कर लिया। अब नेम हम कैसे कर रहे हैं, जब हम दो ट्रायंगल लिख रहे हैं हमें दोनों को सिमिलर प्रूव करना ही है, तो सिमिलर प्रूव करना है तो हम देख रहे हैं कि दोनों ट्रायंगल में एंगल सी कॉमन आ रहा है, छोटे वाले ट्रायंगल में भी बड़े वाले में भी। फिर छोटे वाले ट्रायंगल में जो 90 डिग्री है और बड़े वाले में भी एक 90 डिग्री है। तो नेमिंग हमने क्या किया, देखो दोनों का लेटर सी फर्स्ट में लिख दिया, C D B, C D B ये जो छोटा ट्रायंगल हमने लिखा है, छोटा ट्रायंगल का जो सेकेंड लेटर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, 90 डिग्री वाले एंगल को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम जो बड़े वाले ट्रायंगल का नाम लिखेंगे सी बी ए, तो बड़े वाले ट्रायंगल का भी सेकेंड लेटर 90 डिग्री को रिप्रेजेंट करना चाहिए। अगर हम यहाँ पे सी बी ए की जगह सी ए बी लिख देंगे तो आपका गलत हो जाएगा। और आपको अगर ये कंसेप्ट पता नहीं है कि लेटर के ऑर्डरिंग का ध्यान रखा जाता है तो आप तो यहाँ पे सी डी बी और इसके साथ सी ए बी रख दिए, आपका आगे कभी मैच होगा ही नहीं, ठीक है, कभी बनेगा ही नहीं, तो आप यार कंफ्यूज हो जाओगे कि ऐसा क्यों, प्रॉब्लम क्यों आ रही है। तो ये बात आपको पता होना चाहिए। तो हमने ये पहले वाले ट्रायंगल का नाम रखा C D B, C D B, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग बड़े वाले ट्रायंगल का नाम हो जाएगा सी बी ए, ठीक है। ये हो गया दो ट्रायंगल। आप देखो दोनों में angle C is equal to angle C, दोनों ही ट्रायंगल में एंगल सी कॉमन है। फिर छोटे वाले ट्रायंगल में angle C D B is equal to बड़े वाले ट्रायंगल में C B A, angle C B A equal है। क्यों इक्वल है भाई? दोनों 90 डिग्री। तो इन दोनों ट्रायंगल में भी हमने दो एंगल इक्वल दिखा दिया। Therefore triangle C D B is similar to triangle C B A, क्यों? बाई ए ए सिमिलरिटी, आप पूरा लिख लेना यहाँ पे। अब जब ये दोनों ट्रायंगल भी सिमिलर हो गया तो इसके भी साइड को हम प्रोपोर्शनल करके लिख सकते हैं, first two letter by first two letter, C D by C B equal to D B by B A equal to C B first and last letter by first and last letter C A. देखो सी बी हमें चाहिए था, बी सी मतलब सी बी लिखा हुआ और बी सी लिखा हुआ एक ही बात है। यहाँ पे आ रहा है सी बी, यहाँ पे आ रहा है सी बी, इसका कोई यूज नहीं है। तो ये जब तीनों ही आपस में इक्वल है तो हमें सिर्फ इतने का यूज है, हम इन दोनों को इक्वेट करके लिख लेते हैं। This implies C D by C B is equal to C B by C A. Cross multiply कर लो तो ये हो जाएगा C D into C A equal to C B square, इसको नाम दे दो इक्वेशन 2, ठीक है। अब देखो इसको सी बी को यार पलट के बी सी स्क्वायर लिख लो, इसको लेफ्ट साइड में लिख लो, तो ये हो जाएगा B C square equal to C D into C A, और इसको नाम दे दो इक्वेशन 2। जो हमारा लॉजिक था, हमारा लॉजिक क्या था कि पहले ए बी स्क्वायर फाइंड कर लो, बी सी स्क्वायर फाइंड कर लो और दोनों को ऐड करके सॉल्व कर देना। तो हमने वही किया, ए बी स्क्वायर का पता लगा लिया, ए बी स्क्वायर फाइंड कर लिया, बी सी स्क्वायर फाइंड कर लिया। अब दोनों को एडिंग 1 एंड 2 करके सॉल्व कर देते हैं। Adding equation 1 and 2, adding 1 and 2। तो देखो जब भी दो इक्वेशन को हम ऐड करते हैं तो एल एच एस वाला एल एच एस में ऐड हो जाता है, आर एच एस वाला आर एच एस में। तो यहाँ पे इस इक्वेशन के एल एच एस में ए बी स्क्वायर है और इस वाले इक्वेशन के एल एच एस में बी सी स्क्वायर है। तो A B square plus B C square equal to A C into A D, dot लिख लेते हैं हम इंटू की जगह A C into A D plus C D into C A, C D into C A. अब देखो इसके बाद एल एच एस में तो ठीक है, जो प्रूव करके लाना था वो आ गया। आर एच एस में देखो यहाँ भी ए सी दिख रहा है और ये जो सी ए लिखा हुआ है इसका मतलब भी ए सी, तो ए सी कॉमन आ गया दोनों में, तो ए सी कॉमन आ गया तो क्या बच गया, A D plus C D. और आप देखो ए डी और सी डी मिलके क्या बन रहा है, ए डी और सी डी मिलके क्या बन रहा है, पूरा ए सी बन रहा है, is equal to A C into A D plus C D मिलके ये भी बन गया ए सी, तो ए सी इंटू ए सी ये हो गया ए सी स्क्वायर। तो जो प्रूव करना था वो हो गया। देखो A B square plus B C square is equal to A C square, यही हमें प्रूव करके दिखाना था, यही होता है Pythagoras Theoram. तो ये कंप्लीट हो गया हमारा Pythagoras Theoram का प्रूफ। तो देखा आपने काफ़ी ईजी है, इसको माइंड में सेट कर लोगे हम कैसे कर रहे हैं। आप लोग भी फिगर बनाओगे, फिगर ऐसे उल्टा ही बनाना, 90 डिग्री के ऊपर बना लेना। एक बार ये ट्रायंगल ए डी बी और ए बी सी, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस पूरे Pythagoras Theoram में, बस ये लाइन ही सबसे इंपॉर्टेंट है, बस इसका ध्यान रखना। अगर आपने यहाँ पे लेटर का ऑर्डरिंग गलत कर दिया तो जब प्रोपोर्शनल करके लिखोगे तो ये भी गड़बड़ हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे मैच करेगा ही नहीं है, तो आप कंफ्यूज होते रह जाओगे कि आखिर प्रॉब्लम कहाँ पे हो रही है। तो ये लाइन प्रॉब्लम करेगी आपको, ठीक है। तो इस लाइन का स्पेशल ध्यान रखना, ठीक है। तो कंप्लीट हमारे तरफ से ये टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कन्वर्स ऑफ Pythagoras Theoram के बारे में, ठीक है। तो इस वीडियो को करते हैं द एंड. आप लोग यार जो भी फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आ रहे हो प्लीज चैनल को लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना और घंटी भी बजा देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।